Next question, question says the spring of force constant K is cut into lengths of uh, ratio one is to two is to three. They are connected in series and now force constant is K dash. Then they are connected in parallel and force constant is K double dash. हमारा सवाल ये है कि K dash divided by uh, K double dash क्या होएगा, इन दोनों का रेशो हमने बताना है। हमारे ऑप्शन है one is to nine, one is to eleven, one is to fourteen या फिर वन is to six. बहुत सिंपल सवाल है, बेसिक्स अगर आपके यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो आराम से सवाल हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पे इस सिचुएशन में कैसे के इक्वलेंट या इंडिविजुअल के कैसे कैलकुलेट करते हैं वो करना भी सिखाता हूँ। ये सवाल तो हार्डली थर्टी सेकेंड्स का है, बट पहले वो भी सीखते हैं। राइट, सो ये मान लीजिए आपका स्प्रिंग है, स्प्रिंग का क्या constant k है, लेंथ एल है। अब आपको इसने हमने क्या किया, तीन पार्ट में से कट कर दिया है। इसको हमने एल वन का है, इसको हमने एल टू का है, इसको एल थ्री का है, इनका ratio one is to two is to three है, ये रेशो है। नाउ अपने को बात पता है, स्प्रिंग जब हम पढ़ते हैं हमने पढ़ा हुआ है कि k multiplied by L आपका कांस्टेंट होता है, which implies K is inversely proportional to one by L, K आपका L के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। नाउ इस केस में अगर आप इन तीनों के k की बात करेंगे इंडिविजुअल, इसका मान लीजिए K one is to K two is to K three, K one K two K three, इनके इंडिविजुअल जो नए स्प्रिंग बनेंगे उनके स्प्रिंग कांस्टेंट है। इसको हम लिख सकते हैं, ये होएगा one by L one is to one by L two is to one by L three. अब इसकी वैल्यू अगर रखेंगे तो ये आएगा one one is to one by one, one is to one by two और वन is to three. Now इसका अगर हम एल सी एम लें और इसको एल सी एम इसका सिक्स आएगा, सिक्स से अगर इसको मल्टीप्लाई कर दें तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि K one is to K two is to K three, उसकी वैल्यू हो जाएगी, इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करके आ जाएगा six is to three is to two. Now individual अगर k की बात करेंगे, k जो आपका इंडिविजुअल आएगा कि इसका k क्या होगा, इसको k से मल्टीप्लाई कर देंगे तो K one will be equal to six K, K two जो आएगा वो होएगा थ्री के और आपका के थ्री जो होएगा वो होएगा टू के। ये आपकी तीन इंडिविजुअल k की वैल्यू आ गई। ये आपके इंडिविजुअल स्प्रिंग जो बने ये उनका स्प्रिंग कांस्टेंट है इंडिविजुअल का। अगर ओरिजिनल का k था तो इसका सिक्स के, थ्री के और टू के है। नाउ अब हमने पहला केस क्या किया, के डैश जो है अपना वो आया जब हमने इनको series में ज्वाइन कर दिया। नाउ इन्हीं स्प्रिंग को अगर आप वापस series में ज्वाइन कर देंगे तो आपने वही ओरिजिनल स्प्रिंग जो पहले था वही बना लिया। तो series में ज्वाइन करने के बाद के डैश जो है उसकी वैल्यू हो जाएगी के, उसमें के की ही वैल्यू आएगी because इन्हीं स्प्रिंग को आपने वापस series में ज्वाइन कर दिया है तो वैल्यू सेम रहेगी, तो K dash is equal to original K रहेगा। सेकेंड केस में हमने इसको पैरेलल में ज्वाइन किया तो आपका के डबल डैश जो है वो है जब हमने इनको पैरेलल में ज्वाइन किया है, राइट। उस केस में के डबल डैश की वैल्यू हो जाएगी K one plus K two plus K three. Now इन तीनों को अगर हम ऐड कर दें तो सिक्स के, थ्री के और टू के, छः तीन नौ दस, ये हो गया इलेवन के। अब अगर इनसे कोई रेशो पूछ रहा है K dash by K double dash, उसकी वैल्यू हो जाएगी के डिवाइडेड बाय इलेवन के, यानी कि वन बाय इलेवन। सो ये अपना रेशो हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन this हम कह सकते हैं कि option number B one is to eleven would be the right answer.